Welcome to educlick, your online study partner. Good morning दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल educlick में। तो आप लोग कैसे हो भाई? सब लोग कैसे हो? अच्छे हो ना सब लोग? तो जल्दी से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो ताकि और बच्चे साथ में जुड़ सकें। तो हम पढ़ रहे हैं आपके विज्ञान का चैप्टर नंबर दो, मानव तंत्र यानी कि human system. मैंने आपको बताया था कि मानव शरीर का निर्माण कैसे होता है। सबसे पहले क्या बनती है? कोशिका, कोशिका से बनती है ऊतक, ऊतक से अंग, अंग से तंत्र और तंत्र से मानव शरीर का निर्माण होता है। तो फिर मैंने आपको मानव तंत्र में सबसे पहले पढ़ा था पाचन तंत्र। तो हम पाचन तंत्र पढ़ रहे थे। पाचन तंत्र कहाँ से स्टार्ट होता है? ये मुख द्वार से स्टार्ट होता है। तो मुख से मल द्वार तक, ठीक है। इसके बीच में क्या रहती है? आहारनाल। तो आहारनाल में पूरा पाचन तंत्र होता है, ये मैंने आपको पढ़ाया था। और उसके बाद हमने पाचन तंत्र के अंग पढ़ना स्टार्ट किए थे। उसमें पहला मैंने आपको पढ़ा दिया मुख, मुंह के बारे में आपको पूरा पढ़ा दिया है। आज हम दूसरा अंग स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है ग्रसनी यानी कि फेरिंग्स, ठीक है। तो मैं स्टार्ट करता हूं आपका चैप्टर नंबर दो, मानव तंत्र। मानव तंत्र इसको बोलते हैं human system. तो हमने इसमें कल पढ़ लिया था मुख यानी कि माउथ के बारे में पढ़ लिया था, और आज हम पढ़ने वाले हैं ग्रसनी के बारे में। तो आपका दूसरा अंग है पाचन तंत्र, पढ़ रहे थे हम पाचन तंत्र। पाचन तंत्र को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Digestive system. Digestive system दिख रहा है? ज़्यादा छोटा तो नहीं दिख रहा? दिख रहा है ना, ठीक। तो आज हम दूसरा पॉइंट पढ़ने वाले हैं, इसका दूसरा अंग पढ़ने वाले हैं, वो है ग्रसनी। ग्रसनी, और ग्रसनी को इंग्लिश में बोलते हैं फेरिंग्स। तो साथ में आपको हिंदी के साथ इंग्लिश की टर्म भी याद रखनी है, जिससे क्या होगा आपको याद करने में भी आसानी होगी और आगे जाकर आप टेंथ के बाद इलेवेंथ ट्वेल्थ में जाओगे आगे, तो जो लोग बायोलॉजी सब्जेक्ट लेंगे उनको बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा होगा, ठीक है, क्योंकि वो आगे टर्म इंग्लिश में आएंगी और आपको इंग्लिश में ही याद करनी पड़ेंगी। तो हम पढ़ने वाले हैं ग्रसनी यानी कि फेरिंग्स क्या होती है। इससे पहले मैंने आपको तो बता देता हूँ थोड़ा। तो ये आपका हो गया मुख हो गया यहाँ से, और ये हो गई आपकी नाक, ठीक है। तो ये मुख हो गया, मुख में ये हो गई जीवा, जीभ हो गई यानी कि ये हो गया तालू, ये ऊपर वाला तालू, ये नीचे वाला तालू, ये हो गया कंठ, और ये हो गई आपकी सांस नलिका। तो यहाँ पे पाई जाती है ग्रसनी। कोई क्या पाई जाती है? ग्रसनी, ठीक है। ये हो गई ग्रसनी और ये हो गई भोजन नलिका। तो ये ग्रसनी है, ये ऐसे होती है पूरी, इसी से मिली होती है, और ग्रसनी में से ही निकलती है भोजन नलिका। कौन सी नलिका? ये ऐसे यहाँ से मिक्स हो जाती है आगे जाके, और भोजन नलिका।
और ये हो गई आगे जाके सांस नल का। ठीक है, तो देखते हैं कि ग्रसनी होती क्या है और फिर मैं आपको बताता हूँ, लिखवाता हूँ, और फिर इस डायग्राम में मैं आपको समझाऊंगा अच्छे से कि ग्रसनी है क्या, कहाँ से शुरू होती है, इसके कौन कौन से पार्ट हैं और इसमें से कौन कौन से अंग हैं जो निकलते हैं। ठीक है, ग्रसनी है वो मुख गुहा, जिह्वा और तालु के पीछे स्थित होती है, के पीछे स्थित होती है। इसका आकार कैसा रहता है? तो इसका आकार होता है कुप्पीनुमा। कैसा? कुप्पीनुमा। कुप्पीनुमा को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? Flask shape. Flask shape. Flask देखा होगा, फ्लास्क कैसे होता है? ऐसे वाला फ्लास्क, ऐसे होता है ना फ्लास्क। तो इसकी जो शेप होती है कैसी होती है? कुप्पीनुमा शेप होती है। ग्रसनी के द्वारा ही, ग्रसनी के द्वारा ही जो भोजन है, भोजन आहार नाल में जाता है। आहार नाल यानी कि ग्रास नाल, जो ग्रास नली होती है उसमें जाता है। और ग्रसनी के द्वारा ही जो वायु है वो किसमें जाती है? श्वास नाल में। जो श्वास नली होती है उसमें वायु जाती है। ठीक है, तो ग्रसनी के द्वारा ही भोजन है वो आहार नाल में जाता है और ग्रसनी के द्वारा ही जो वायु है वो श्वास नली में जाती है। और ग्रसनी है वो किसी भी हाल में, ग्रसनी किसी भी हाल में, किसी भी हाल में हाल में भोजन को श्वास नली में, भोजन को श्वास नाल में, श्वास नाल में और जो वायु है वायु को आहार नाल में यानी कि ग्रास नली में, और वायु को आहार नाल में यानी कि ग्रास नली में, नली में नहीं जाने देती है, नहीं जाने देती है। ठीक। और ग्रसनी के नीचे ही, ग्रसनी के नीचे ही, ग्रसनी के नीचे ही बाईं तरफ यानी कि आगे की तरफ, आगे की तरफ क्या होती है? श्वास नाल होती है, श्वास नाल। और पीछे की तरफ, पीछे की तरफ क्या होती है? आहार नाल यानी कि ग्रास नाल, ठीक है। और ग्रसनी है, ग्रसनी को हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। ग्रसनी के तीन भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं। एक बार देख लो फिर अच्छे से समझा दूंगा। तीन भाग कौन से हैं? पहला कौन सा है? नासाग्रसनी, दूसरा है मुखग्रसनी और तीसरा है कंठग्रसनी। कंठग्रसनी को हम दूसरे नाम में क्या लिखते हैं? अधोग्रसनी। ठीक है, अब अच्छे से समझ लो कि जो ग्रसनी है वो मुख गुहा, तो मुख गुहा को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Mouth cavity. जिह्वा यानी कि टंग, और तालू को क्या बोलते हैं? पैलेट। मैंने आपको बताया था ना कि मुख में दो तालू होते हैं, एक हार्ड एंड सॉफ्ट, मतलब hard palate and soft palate. ठीक है, तो जो ग्रसनी होती है वो मुख गुहा, जिह्वा और तालू के पीछे स्थित होती है। तो मैंने आपको क्या बताया था यहाँ पे शुरुआत में बताया था ना, एक बार वापस से बना देता हूँ इसको। चलो दिख रहा है ना यहाँ पे, ये हो गई, ये आपकी नाक है, ठीक है, ये हो गया मुंह, ये मुंह हो गया, तो ये हो गया तालू, यहाँ पे तालू, यहाँ पे हो गई जीवा और ये हो गया कंठ। ठीक है, तो ये क्या है? मुख गुहा है। मुख गुहा में ये क्या है? तालू है और ये क्या है? कंठ है। तो इसके पीछे क्या पाई जाती है? ग्रसनी पाई जाती है। कैसी शेप में? कुप्पी नुमा शेप में। तो एक कुप्पी नुमा शेप बनाओ, एक कुप्पी नुमा, एक हमने ऐसी शेप बना ली कुप्पी नुमा। ठीक है, तो एक कुप्पी नुमा शेप बन गई। ठीक है, अब आगे पढ़ते हैं, आगे क्या है कि इसका आकार कैसा हो गया? कुप्पी नुमा हो गया। और ग्रसनी के द्वारा ही भोजन है वो आहार नाल में जाता है और वायु है वो श्वास नली में जाती है। यानी कि ग्रसनी के द्वारा ही भोजन है वो किस में जाएगा? आहार नाल में जाएगा। तो एक आहार नाल बनाई, ठीक है, एक आहार नाल बन गई। और जो वायु है वो किस में जाएगी? श्वास नाल में जाएगी। तो एक श्वास नाल बना ली। ठीक है, आ गया समझ। तो ग्रसनी के द्वारा ही जो भोजन है वो आहार नाल में जाएगा, यानी कि यहाँ से भोजन करेंगे तो वो किस में जाएगा? ग्रसनी के द्वारा ही। ठीक है, तो ग्रसनी के द्वारा ही जो भोजन है किस में जाएगा? ये हो गई ग्रसनी। ग्रसनी को क्या बोलते हैं? फेरेंक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फेरेंक्स बोलते हैं। ठीक है, ये क्या हो गई? आहार नाल। आहार नाल, आहार नाल को क्या बोलते हैं? ग्रास नाल। और ग्रास नाल को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? एसोफोगस। एसोफोगस।
ये क्या बताया था मैंने, ये हो गई सांस नली। कौन सी नली? श्वास नली। तो श्वास नली को बोलते हैं ट्रैकिया। क्या बोलते हैं? ट्रैकिया, ट्रैकिया। तो मैंने क्या बताया था, जो ग्रसनी है वो मुख गुहा, जीवा, तालु के पीछे स्थित होती है। तो ये क्या हो गई? जीभ हो गई, ये हो ये हो गई जीभ, ये हो गया तालु और ये हो गया कंठ यहाँ पर। तो इसके पीछे स्थित हो गई ग्रसनी, ये ग्रसनी स्थित हो गई, ठीक है। और तो ग्रसनी में से ही क्या होता है, जो भोजन हम करते हैं वो आहार नाल में जाता है, इसमें जाएगा। और ग्रसनी से ही जो वायु हम ग्रहण करते हैं वो किस में जाएगी? श्वास नली में जाएगी, ठीक है। इतना समझ आ गया। इसके बाद देख, ग्रसनी किसी भी हाल में भोजन को श्वास नली में और वायु को आहार नाल में नहीं जाने देती है। तो ग्रसनी होती है वो किसी भी हाल में, जो यहाँ से हम भोजन खाएंगे, यहाँ से भोजन खाया, ठीक है, लेकिन ये दोनों एक कॉमन होते हैं, दोनों कॉमन हो गए ना यहाँ पे। तो जो श्वास नली है और आहार नाल है वो दोनों एक ही सोर्स में, मतलब ग्रसनी में जुड़े हुए हैं दोनों दोनों। यदि हम भोजन खाएंगे तो वो श्वास नली में भी जा सकता है, ठीक है। और यदि वायु लेते हैं यानी कि हवा लेते हैं, सांस लेते हैं, तो वो आहार नाल में जा सकती है। लेकिन ऐसा नहीं होता है, क्योंकि ग्रसनी में एक पट होता है यहाँ पे, वो मैं आपको आगे पढ़ाने वाला हूँ। एक पट होता है जिसको क्या बोलते हैं? घाटी ढक्कन। क्या बोलते हैं? घाटी ढक्कन, ठीक है। तो इस घाटी ढक्कन के द्वारा जो भोजन है, यदि हम भोजन करेंगे तो भोजन करने के दौरान जो भोजन है वो श्वास नली में नहीं जाता है, ठीक है। आगे आ गया समझ। तो ग्रसनी क्या काम करती है? ग्रसनी है वो भोजन करने के दौरान भोजन को सांस नली में जाने से रोकती है, और वायु ग्रहण यानी सांस लेने के दौरान जो वायु को आहार नाल यानी कि ग्रास नाल में जाने से रोकती है। ओके, आगे क्या है कि ग्रसनी के नीचे ही बाईं तरफ यानी कि आगे की तरफ क्या होती है? श्वास नाल होती है, यानी कि श्वास नली होती है। तो ये ग्रसनी हो गई, ग्रसनी के बाईं तरफ यानी कि आगे की तरफ क्या हो गई? श्वास नली होती है। श्वास नली को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ट्रैकिया बोलते हैं। और पीछे की तरफ क्या होती है? आहार नाल यानी कि ग्रास नाल होते हैं। तो ग्रास नाल को क्या बोलते हैं हम? एसोफोगस बोलते हैं। ओके, आ गया समझ। और ग्रसनी के तीन भाग होते हैं, नासा ग्रसनी, मुख ग्रसनी और कंठ ग्रसनी। तो नासा ग्रसनी को हम क्या बोलते हैं? नासा ग्रसनी को इंग्लिश में बोलते हैं नेजोफेरिक्स, नेजो नेजोफेरिक्स, नेजोफेरिंक्स, ठीक है। मुख ग्रसनी को बोलते हैं ओरोफेरिंक्स, ओरोफेरिंक्स। और जो कंठ ग्रसनी होती है इसको बोलते हैं लेरेंगोफेरिंक्स। क्या बोलते हैं? लेरेंगोफेरिंक्स, लेरेंगोफेरिंक्स, ठीक है। और उसका दूसरा नाम होता है एक हाइपोफेरिंक्स। क्या नाम होता है? हाइपोफेरिंक्स, ठीक है।
तो ये ग्रसनी हो गई। ग्रसनी के तीन भाग होते हैं, नासा ग्रसनी, मुख ग्रसनी और कंठ ग्रसनी। तो नासा ग्रसनी कौन सी होती है? नासा ग्रसनी ये हो गई क्योंकि जो नाक से अपन सांस लेते हैं वो नासा ग्रसनी का पार्ट हो गया। मुख ग्रसनी मुख से भोजन ग्रहण करते हैं तो वो भी ग्रसनी का पार्ट हो गया। एक होती है कंठ ग्रसनी, तो कंठ से भी जो ग्रसनी है वो जुड़ी रहती है, तो वो क्या कहलाती है? कंठ ग्रसनी कहलाती है। मैंने आपको ग्रसनी के बारे में बहुत अच्छे से बता दिया है और समझा दिया है, डायग्राम से आपको पूरी तरह से समझा दिया है कि ग्रसनी है क्या और ये कैसी दिखती है, इसके कौन कौन से भाग होते हैं, ठीक है ना। और अपन अब देखते हैं पाचन तंत्र का अगला भाग कौन सा है, अगला अंग कौन सा है। तो अगला अंग है ग्रासनाल। कौन सी? ग्रासनाल। तो मैंने आपको बताया था ये ग्रासनाल, ये ग्रासनाल है। तो ग्रासनाल क्या होती है? ग्रासनाल ग्रसनी के नीचे के भाग में स्थित होती है। तो ये क्या हो गई? ग्रसनी बताई थी, ग्रसनी के नीचे के भाग में क्या आ गई? ग्रासनाल हो गई। और दूसरे भाग में क्या हो गई? श्वास नली हो गई। तो श्वास नली तो आगे होती है और जो ग्रासनाल होती है यानी कि आहार नाल होती है, इसको क्या बोलते हैं? एसोफेगस बोलते हैं। वो पीछे के हिस्से में रहती है, किसके? ग्रसनी के में। तो अपन नेक्स्ट टॉपिक क्या पढ़ने वाले हैं? ग्रासनाल। ठीक है, अब ये मिटा देता हूं, आपको समझ में आ गया होगा। तो हम पाचन तंत्र का दूसरा अंग पढ़ रहे हैं, दूसरा अंग पढ़ रहे हैं जिसका नाम क्या है? ग्रसनाल। ग्रासनाल, ग्रासनाल को इंग्लिश में कहा जाता है एसोफोगस। क्या कहा जाता है? एसोफोगस। ठीक है, तो मैंने जो आपको ये डायग्राम बना रखा है, इस डायग्राम में ये बता रखा है ना, ये ग्रासनाल है। ग्रासनाल को क्या बोलते हैं हम? आहार नाल भी बोलते हैं, क्योंकि जो हम आहार ग्रहण करते हैं वो किस में से होकर जाता है? ग्रासनाल में होकर आगे जाता है। तो ये ग्रासनाल क्या होती है? तो यह एक सक्रिय नली होती है। कैसी? सक्रिय नली होती है। किससे निर्मित होती है? पेशी से निर्मित होती है। ठीक है, तो यह पेशी से निर्मित एक सक्रिय नली होती है जिसकी लंबाई कितनी होती है? इसकी लंबाई होती है पच्चीस सेंटीमीटर। यह पच्चीस सेंटीमीटर लंबी होती है। इसके साथ ही यह कहाँ पाई जाती है? तो ग्रासनाल है, ग्रासनाल ये कहाँ पाई जाती है? ग्रसनी के नीचे वाले हिस्से में होती है, ग्रसनी के नीचे स्थित होती है, स्थित होती है। जो ग्रासनाल है, ग्रासनाल ग्रसनी के नीचे वाले भाग से निकलकर, नीचे वाले भाग से निकलकर, भाग से निकलकर गर्दन से होते हुए, गर्दन से होते हुए वक्ष स्थल, वक्ष स्थल, वक्ष स्थल क्या होता है? चेस्ट होता है, सीना, वो वक्ष स्थल होता है। वक्ष स्थल से निकलकर निकलकर डायफ्राम, डायफ्राम को क्या बोलते हैं? मध्यपट। मध्यपट मध्यपट से होते हुए से होते हुए कहाँ जाती है? होते हुए उदर गुहा में प्रवेश करती है, उदर गुहा में प्रवेश करती है, प्रवेश करती है। एक बार लिख लीजिए फिर अच्छे से समझा दूंगा। उदर गुहा में प्रवेश करती है। उदर गुहा को क्या बोलते हैं? Abdominal cavity, abdominal मिनल cavity, ठीक है। उदर गुहा के बगल में क्या होता है? आमाशय। इसके बाद वो कहाँ जाती है? इसके बाद जाती है आमाशय में, ठीक है। उदर गुहा के बाद कहाँ जाती है? उदर गुहा के बाद जो ग्रासनाल है वो प्रवेश करती है आमाशय में। तो ग्रासनाल का कार्य क्या है? ग्रासनाल का कार्य है मुख से मुख से आहार है यानी जो भोजन है, भोजन को कहाँ पहुँचाना होता है? आमाशय तक पहुँचाना होता है। आमाशय तक पहुँचाने का कार्य करती है, ठीक है। मुख से आहार को या भोजन को आमाशय तक पहुंचाने का कार्य करती है। और क्या होता है ग्रसनी में? ग्रसनी ग्रसनी में क्या होती है? कुछ श्लेष्म ग्रंथियां होती हैं। कैसी ग्रंथियां? श्लेष्म ग्रंथियां होती हैं, श्लेष्म ग्रंथियां। तो ये श्लेष्म ग्रंथि क्या करती हैं? ये श्लेष्म स्रावित करती हैं, लसलसा श्लेष्म। तो ये लसलसा श्लेष्म स्रावित करती हैं, जिससे क्या होता है, जो हमारा भोजन है वो लसलसा हो जाता है और आसानी होती है कि भोजन है वो आमाशय तक आराम से पहुंच जाए, ठीक है। इतना समझ आ गया। आगे और लिखाता हूँ, पहले ये समझ लो कि ये मैंने क्या लिखा है कि यह एक सक्रिय पेशीय नली होती है और इसकी लंबाई कितनी होती है? पच्चीस सेंटीमीटर होती है। और ग्रासनाल होती है वो ग्रसनली के नीचे स्थित होती है। तो मैंने आपको बताया था ये ग्रसनी है, ग्रसनी से नीचे क्या ये ग्रासनाल आ गई। ये ग्रासनाल निकल के कहाँ जाती है? ये ग्रासनाल निकल के आती है गर्दन में, ठीक है। गर्दन के बाद निकल के आती है चेस्ट में, और चेस्ट से निकल के कहाँ जाती है? चेस्ट से निकल के जाती है डायफ्राम में, और डायफ्राम से कहाँ जाती है? उदर गुहा में। तो मैं आपको बता देता हूँ कि डायफ्राम उदर गुहा कहाँ पर स्थित होती है। तो ये क्या है? श्वास नलिका है। तो ये श्वास नलिका ऐसे श्वास नलिका, ये क्या हो गए? ये फेफड़े हो गए, ऐसे फेफड़े, ठीक है, और फेफड़े से ये निकल के जा रही है ग्रास नलिका। तो फेफड़े से ये तो श्वास नली ऐसे कट गई इधर, ये चीज चली गई फेफड़े में, और फेफड़े के नीचे होता है डायफ्राम, जो क्या फेफड़ों को सपोर्ट करता है, इसके ऊपर फेफड़े हैं टिके रहते हैं। तो ये आगे निकली फेफड़ों में, यानी कि डायफ्राम से भी आगे निकल गई, और डायफ्राम से आगे निकलने के बाद ये प्रवेश करती है उदर गुहा में। तो उदर गुहा एक पार्ट होता है जिसमें आमाशय स्थित रहता है, ठीक है, क्या रहता है? आमाशय। तो ये आमाशय में ये प्रवेश करती है, तो ये आमाशय हो गया, तो ये आपका आमाशय हो गया। आ गया समझ। तो जो ग्रासनाल है यानी ग्रसनी के नीचे वाले भाग से निकलकर ये नीचे वाले भाग से निकली और गर्दन से होते हुए गर्दन से होते हुए वक्षस्थल, ये आपका चेस्ट हो गया, वक्षस्थल से होते हुए ये डायफ्राम से निकलकर कहाँ जाती है? उदर गुहा में प्रवेश करती है। इसका कार्य क्या है? ये भोजन को कहाँ पहुँचाती है? आमाशय तक पहुँचाती है, ठीक है, समझ में आ गया। इसके साथ ही इस ग्रासनाल में कुछ श्लेष्म ग्रंथियां होती हैं जिनसे श्लेष्म स्रावित होता है। तो श्लेष्म क्या होता है? एक लसलसा पदार्थ होता है जो भोजन को लसलसा करने का काम करता है, जिससे भोजन को आसानी से आमाशय में पहुंचाया जा सके। इसके साथ ही जो ग्रास नलिका की जो भित्तियां होती हैं, जो उसकी दीवारें होती हैं, एक एक विशेष प्रकार की गति करती हैं। उस विशेष प्रकार की गति के कारण ही जो भोजन है वो आराम से किसमें पहुंच जाता है? आमाशय में पहुंच जाता है। तो इस गति को क्या कहा जाता है? इस गति को कहा जाता है क्रमाकुंचन गति, क्रमाकुंचन, क्रमाकुंचन गति, ठीक है। कौन सी गति? क्रमाकुंचन गति किसके द्वारा होती है? ये जो ग्रासनाल है, तो ग्रासनाल की जो भित्तियों को द्वारा भोजन को आमाशय में पहुंचाने के लिए एक विशेष प्रकार की गति की जाती है, जो क्या कहलाती है? क्रमाकुंचन गति कहलाती है। तो क्रमाकुंचन गति को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं पेरिस्टलसिस। क्या बोलते हैं? पेरिस्टलसिस, पेरिस्टलसिस, ठीक है, पेरिस्टलसिस बोलते हैं। तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि ग्रासनाल क्या है। जो ग्रासनाल क्या होती है? ग्रासनाल ग्रसनी के नीचे स्थित होती है और ग्रासनाल है वो आगे बढ़ती है, गर्दन से निकलती है, वक्षस्थल से निकलती है, इसके बाद डायफ्राम से निकलती है और कहाँ पहुंचती है? उदर गुहा में पहुंचती है। और उदर गुहा के बाद कहाँ पहुंचती है? यह आमाशय में पहुंचती है। आमाशय को क्या बोलते हैं? स्टोमक बोलते हैं। उदर गुहा को क्या बोलते हैं? एब्डोमिनल कैविटी कहा जाता है, ठीक है, आ गया ना समझ। और जो ग्रासनाल का कार्य है वो भोजन को मुख से कहाँ पहुंचाना होता है? आमाशय में पहुंचाना होता है। और ये किस प्रकार पहुंचाती है? ये जो ग्रासनाल में कुछ श्लेष्म ग्रंथियां होती हैं जिनसे श्लेष्म स्रावित होता है। श्लेष्म क्या होता है? एक लसलसा पदार्थ होता है जो भोजन को आमाशय तक पहुंचाने में आसानी प्रदान करता है। और इसके साथ ही जो ग्रासनाल है, इस ग्रासनाल में जो इसकी भित्तियां होती हैं एक विशेष प्रकार की गति करती हैं, जिसके कारण भोजन है आसानी से आमाशय में पहुंच जाता है। इस विशेष प्रकार की गति को क्या कहा जाता है? क्रमाकुंचन गति, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? पेरिस्टलसिस, ठीक है, आ गया ना समझ।
इसके साथ ही जब हम भोजन करते हैं तो भोजन जब ग्रासनाल में आता है तो उसी समय यह भोजन किसमें भी जा सकता है, श्वास नली में भी जा सकता है। लेकिन यह भोजन करने के दौरान जो भोजन है श्वास नली में ना जाए, इसलिए यहाँ पर एक ढक्कन लगा होता है, उस ढक्कन को घाटी ढक्कन कहा जाता है, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है एपिग्लॉटिस। क्या कहा जाता है? एपिग्लॉटिस। तो मैं ये लिखवा देता हूँ आपको कि भोजन करने के दौरान भोजन करने के दौरान के दौरान भोजन किसमें प्रवेश ना करे, ये श्वास नली में प्रवेश ना करे। किसमें? श्वास नली में, श्वास नली में प्रवेश ना करे, ना करे। तो इसीलिए क्या होता है, जो ग्रासनाल होती है इसके ऊपर एक ढक्कन या पल्ला पाया जाता है। क्या पाया जाता है? ढक्कन। उस ढक्कन को क्या कहा जाता है? घाटी ढक्कन, घाटी ढक्कन। और घाटी ढक्कन को इंग्लिश में कहते हैं एपिग्लॉटिस। क्या कहा जाता है? एपिग्लॉटिस। ठीक है, आ गया समझ। तो एक एपिग्लॉटिस मैंने आपको बताया था, ये ग्रसनी हो गई, ग्रसनी के नीचे क्या है, ये ग्रासनाल, ये श्वास नली। तो जब मुख से अपन भोजन करेंगे तो ये दोनों में भी जा सकता है, लेकिन भोजन करने के दौरान जो ये एपिग्लॉटिस यहाँ पे पाया जाता है इस तरह से, तो ये क्या करता है, श्वास नली को इस टाइम पे बंद कर देता है, जिससे कि भोजन ना जा पाए। लेकिन ऐसा नहीं है कि मतलब श्वास नली को बंद कर दिया कि हम श्वास कहाँ से लेंगे, श्वास तो हम ले पाएंगे, इसमें क्या है, वायु तो आती है, जो हम ऑक्सीजन लेते हैं वायु तो आती है, लेकिन जो भोजन है वो इसमें प्रवेश नहीं कर पाएगा। तो ये इस प्रकार का ढक्कन होता है जिसे क्या बोलते हैं, घाटी ढक्कन बोलते हैं, और इसको इंग्लिश में कहा जाता है एपिग्लॉटिस। तो ये आपको याद रखना है कि एपिग्लॉटिस क्या काम करता है। एपिग्लॉटिस भोजन करने के दौरान भोजन को सांस नली में जाने से रोकता है, ताकि भोजन किसमें जाए, ग्रास नाल में जाए। और ग्रास नाल से भोजन कहाँ पहुंचेगा, आमाशय में पहुंचेगा। अब भोजन पहुंचेगा आमाशय में, तो हम पाचन जो तंत्र है उसका नेक्स्ट अंग, हम जो नेक्स्ट ऑर्गन है वो पढ़ने वाले हैं आमाशय। ठीक है, मैंने आपको बहुत अच्छे से डायग्राम बना के भी समझा दिया है, और मैं आपको एक इमेज दिखा देता हूँ। जो आपको एक इमेज दिख रही है उसमें आपको साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है, कि क्या तालु है, कौन सी जीभ है, कौन सी ग्रासनाल है और कौन सी श्वास नली है। तो हमको इंग्लिश में क्या समझते हैं इनको, सांस नली को ट्रैकिया कहा जाता है, आहारनाल यानी ग्रासनाल को क्या बोलते हैं, एसोफोगस कहते हैं, और तालु को बोलते हैं पैलेट, ग्रसनी को बोलते हैं फेरेंक्स। ठीक है, समझ में आ गया। और घाटी ढक्कन है इसको कहा जाता है एपिग्लॉटिस। समझ में आ गया ना। ठीक है, अब मैं रफ कर देता हूं और अब आगे पढ़ते हैं हम आमाशय यानी कि स्टोमक। ठीक है, तो हम पाचन तंत्र का चौथा अंग पढ़ रहे हैं जिसका नाम क्या है, आमाशय। तो आमाशय को अपन इंग्लिश में बोलते हैं स्टोमक, स्टोमक। ठीक है, तो जो आमाशय है वो क्या होती है? ग्रासनाल। जो ग्रासनाल होती है, ग्रासनाल के नीचे का भाग होता है, नीचे का भाग होता है। इसकी आकृति, इसकी आकृति होती है जे शेप की होती है, जे आकार की। इंग्लिश का जे बनाते हैं ना, जे, ऐसे वाला जे, तो इसकी आकृति जे आकार की होती है। ये किस किस के मध्य में होता है? यह है ग्रासनाल, जो ग्रासनाली होती है, ग्रासनाल और ग्रहणी, ग्रहणी के मध्य स्थित होता है। अभी टेंशन मत दो, सब बता दूंगा ग्रहणी क्या है, ग्रासनाल आपको बता दिया है, मध्य स्थित होता है। डायग्राम से भी समझा दूंगा, ठीक है, इंग्लिश में भी बता दूंगा इनका मतलब क्या है, पहले एक बार लिख लो। यह उदर गुहा, उदर गुहा के बाएं स्थित होता है, बाएं, तथा जो मध्य पट है, कौन सा पट? मध्य पट के नीचे यानी कि पीछे, ठीक है, पीछे, नीचे और पीछे स्थित होता है, स्थित होता है। यह एक लचीला अंग है, लचीला अंग है, लचीला यानी कि फ्लेक्सिबल अंग है, जिसमें आहार यानी कि भोजन, भोजन जो ग्रहण की क्षमता होती है, ग्रहण की क्षमता कि ये कितना भोजन ग्रहण कर सकता है, इसकी क्षमता होती है यह एक से तीन लीटर, एक से तीन लीटर भोजन ग्रहण कर सकता है, ग्रहण कर सकता है। इसके बाद में ये फुल हो जाएगा, ठीक है, आ गया समझ। तो पहले एक बार आपको इसके बारे में बता देता हूँ कि आमाशय क्या है। तो मैं आपको आमाशय का डायग्राम बना रहा हूँ। तो ये हो गया आमाशय। क्या है? आमाशय। आमाशय को क्या बोलते हैं? स्टोमक। जो आमाशय है वो किसके बीच में पाया जाता है? मैंने आपको बताया था कि आमाशय ग्रास नाल के नीचे का भाग होता है। तो ये क्या हो गया? ग्रास नाल। ये ग्रास नाल मैंने जो पहले जो आपको डायग्राम बताया था उसमें बताया था ना कि जो ग्रास नाल का काम क्या होता है, मुख से भोजन को कहाँ पहुँचाता है? आमाशय में पहुँचाती है, ठीक है। तो ये हो गई ग्रास नाल, और ग्रास नाल किससे जुड़ी होती है? आमाशय से जुड़ी होती है। ये क्या है? ग्रास नाल। तो ग्रास नाल को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ओसोफेगस। मैंने बताया था अभी थोड़ी देर पहले, एसो फोगस, फेगस, एसोफेगस, ठीक है। तो यह ग्रासनाल और किसके बीच में पाया जाता है? ग्रहणी के बीच में। तो यहाँ पे होती है ग्रहणी, क्या होती है? ग्रहणी। तो ग्रहणी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Duodenum, duodenum, duodenum. तो ग्रासनाल और ग्रहणी के बीच कौन होता है? आमाशय होता है, ठीक है। ये उदर गुहा के बाएं एवं मध्यपट के नीचे स्थित होता है। मध्यपट किसको बोलते हैं? डायफ्राम को बोलते हैं, थोड़ी देर पहले बताया था। और उदर गुहा किसको बोलते हैं? एब्डोमिनल जो कैविटी होती है उसको बोलते हैं, ठीक है। तो यह जो आमाशय है ये उदर गुहा के बाएं में स्थित होता है। ये उदर गुहा होती है इधर, उदर गुहा के बाएं स्थित होता है और इसके साथ ही मध्यपट यानी कि डायफ्राम के नीचे स्थित होता है। तो यहाँ पे क्या होते हैं? फेफड़े होते हैं और फेफड़ों के नीचे क्या होता है? डायफ्राम होता है। और डायफ्राम में से निकलती है ना ये ग्रासनाल, तो इसके नीचे यानी कि इसके पीछे की साइड में स्थित होता है, ठीक है। आ गया समझ। इसके बाद है यह एक लचीला अंग है जो भोजन या आहार को एक से तीन लीटर तक ग्रहण कर सकता है। तो इससे आगे देखते हैं कि आमाशय के तीन भाग होते हैं, कौन कौन से भाग होते हैं। तो पहला भाग है इसका वो है जठरागम, जठरागम भाग। कौन सा भाग? जठरागम भाग। तो जठरागम भाग को क्या बोलते हैं? कॉर्डियक। क्या बोलते हैं? कॉर्डियक, ठीक है, कॉर्डियक पार्ट बोलते हैं। दूसरा है इसका जठर निर्गम, जठर निर्गम, जठर निर्गम भाग, इसको बोलते हैं पाइलोरस। क्या बोलते हैं? पाइलोरस। आपको दिख रहा है क्या? ज्यादा छोटा तो नहीं दिख रहा? और तीसरा जो भाग है वो होता है फंडिस भाग। कौन सा? फंडिस, फंडिस, ठीक है। तो इस आमाशय के तीन भाग होते हैं, जठर आगमन भाग, जठर निर्गम भाग और फंडस भाग। तो आपको मैं बता देता हूं कि ये क्या काम करते हैं और ये कहाँ कहाँ स्थित होते हैं। जो आमाशय में जठर आगम भाग होता है वो ग्रासनाल की जगह पर होता है। कहाँ पे? जहाँ से ग्रासनाल प्रवेश करती है। तो ग्रासनाल जहाँ से प्रवेश करती है उस भाग को क्या कहा जाता है? कार्डियक, यानी कि जठरगम भाग कहा जाता है, कार्डियक। तो ये हो गया कार्डियक वाला हिस्सा, ठीक है। उसके बाद है जठर निर्गम भाग। तो जो आमाशय है, आमाशय का जो अंतिम सिरा किससे जुड़ा होता है? ये जुड़ा होता है छोटी आंत से। किससे? छोटी आंत से। छोटी आंत, छोटी आंत को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Small intestine. तो ये छोटी आंत से जुड़ा हुआ होता है। तो जो जठर निर्गम भाग है वो कहाँ स्थित होता है? जहाँ से आमाशय छोटी आंत से जुड़ा हुआ होता है। तो ये इस जगह पर क्या पाया जाता है? जठर निर्गम भाग, जिसको क्या कहते हैं? पाइलोरस। तो पाइलोरस कहाँ पाया जाता है? जहाँ पर आमाशय छोटी आंत से जुड़ा हुआ होता है वहां पर क्या पाया जाता है? ये जठर निर्गम भाग पाया जाता है। और इसके बाद जो फंडस भाग है ये कॉर्डियक यानी कि जठर आगम भाग और जठर निर्गम भाग के बीच में पाया जाता है। तो ये यहाँ पर पाया जाता है, यहाँ पर होता है फंडस भाग। कौन सा भाग? फंडस भाग है, वो इस जगह पर पाया जाता है, ठीक है। आ गया ना समझ।
तो ये आमाशय के तीन पार्ट हो गए, जठरागम भाग, जठर निर्गम भाग और फंडस भाग। तो मैंने आपको बता दिया है कि जहाँ से ग्रासनाल जुड़ी होती है वहाँ पे होता है जठर आगम भाग, इसको बोलते हैं कॉर्डियक भाग। और जहाँ से आमाशय से छोटी आंत जुड़ी होती है वो क्या कहलाता है, जठर निर्गम भाग कहलाता है, उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, पाइलोरस, ठीक है। और जो बीच में जो जठर आगम और जठर निर्गम यानी कि कॉर्डियक और पाइलोरस दोनों के बीच में पाया जाता है फंडस, ठीक है, यह फंडस भाग पाया जाता है। और जो ये पूरी बॉडी होती है क्या होती है, ये आमाशय बॉडी कहलाती है। आ गया ना समझ। अब इसके बाद हम ये देखते हैं कि आमाशय में बहुत सारे पदार्थ होते हैं। आमाशय में जो पदार्थ हैं वो ग्रासनाल में ना जाएं और ग्रहणी में कितने हिसाब से जाएं, यानी कि उसको उनको कैसे कंट्रोल किया जाए। तो इसके लिए आमाशय में दो अवरोधक नलिका लगी रहती हैं। क्या लगी रहती हैं, अवरोधक। अवरोधकों को क्या कहा जाता है, इनको कहा जाता है स्फिंक्टर्स। क्या कहा जाता है, स्फिंक्टर्स। इस स्फिंक्टर्स, स्फिंक्टर्स किसे बोलते हैं, अवरोधक, अवरोधक। तो ये अवरोधक क्या काम करते हैं, जो आमाशय में जो पदार्थ होता है उसको ग्रास नली में जाने से रोकते हैं। और इसके साथ ही आमाशय में जो पदार्थ होता है, क्योंकि आमाशय से आगे क्या जुड़ी रहती है, छोटी आंत जुड़ी रहती है, तो आमाशय का भोजन किसमें जाएगा, छोटी आंत में जाएगा। आमाशय का भोजन जब छोटी आंत में जाएगा तो किस हिसाब से जाना चाहिए, उसको किस तरह से कंट्रोल करना होता है, उसके लिए क्या लगे रहते हैं, अवरोधक होते हैं। तो दो अवरोधक होते हैं, एक तो होता है ग्रास नल का अवरोधक और दूसरा होता है जठर निर्गमी अवरोधक। कौन कौन से, मैं आपको यहाँ लिख देता हूँ। दो अवरोधक होते हैं। अवरोधक दिख रहा है आपको, आपको अवरोधक को क्या कहा जाता है, स्फिंक्टर्स, स्फिंक्टर्स, ठीक है। तो कौन कौन से होते हैं, दो होते हैं। एक तो होता है ग्रास नल का, ग्रास नल का अवरोधक, अवरोधक, इसको इंग्लिश में कहा जाता है एसोफेगस, एसोफेगस स्फिंक्टर्स, स्फिंक्टर्स। और इसका दूसरा नाम है कार्डियक स्फिंक्टर्स, स्फिंक्टर्स, ठीक है। दूसरा जो अवरोधक है उसका नाम है जठर निर्गम अवरोधक, जठर निर्गम अवरोधक, अवरोधक, इसको इंग्लिश में बोलते हैं पायरोलिक, पायरोलिक स्फिंक्टर्स, स्फिंक्टर्स, ठीक है। अब ये काम क्या करते हैं, तो ग्रास नल का अवरोधक यानी कि जो एसोफेगस जो स्फिंक्टर्स हैं वो क्या काम करते हैं, वो ग्रास नल का और आमाशय को विभाजित करने का काम करते हैं। ग्रास नल का और आमाशय को विभाजित करने का काम करते हैं। जो आमाशय में अम्लीय भोजन होता है उसको ग्रास नलिका में जाने से रोकते हैं। तो ये कहाँ पर स्थित होते हैं, तो ये यहीं पर स्थित होता है, जहां पर जहां पर कॉर्डिया स्थित होता है यानी कि जठर आगम भाग होता है, क्या पाया जाता है? ग्रास नल का अवरोधक यानी कि एसोफेगस जो स्फिंक्टर्स होते हैं वो क्या काम करते हैं? वो आमाशय के अम्लीय भोजन को ग्रास नलिका में जाने से रोकते हैं। और इसके साथ ही जो जठर निर्गम अवरोधक यानी कि पायरोलिक जो अवरोधक पायरोलिक स्फिंक्टर्स होते हैं वो क्या काम करते हैं? वो छोटी आंत और आमाशय को विभाजित करने का काम करते हैं। यानी कि जो आमाशय में जो भोजन होता है उसको किस मात्रा में छोटी आंत में भेजना है उसका कार्य किसके पास होता है? पायरोलिक स्फिंक्टर्स यानी कि जठर निर्गम अवरोधक के पास होता है। तो ये कहाँ पे स्थित होता है? जहां पर आमाशय का जो पायरोलिक पार्ट होता है यानी कि जठर निर्गम पार्ट होता है, तो जठर निर्गम पार्ट यहाँ पर होता है, तो यहीं पर ये पाया जाता है। क्या पाया जाता है? जठर निर्गम अवरोधक, जो क्या काम करता है? ये आमाशय के भोजन को छोटी आंत में जाने के लिए रेगुलेट करता है यानी कि उसको नियंत्रित करता है। ठीक है, आ गया समझ। आपको मैं एक इमेज दिखा देता हूं जिसमें आपको क्लियर से आराम से समझ में आ जाएगा कि आमाशय के जो दो अवरोधक दे रखे हैं कौन कौन से, ग्रास नल का अवरोधक यानी कि एसोफेगस स्फिंक्टर्स यानी कि कार्डियक स्फिंक्टर्स, और दूसरा अवरोधक दे रखा है जठर निर्गम अवरोधक यानी कि पायरोलिक स्फिंक्टर्स। तो इसमें आपको आसानी से समझ आ जाएगा। आपको जो इमेज दिख रही है उसमें बता रखा है कि कहां पर पायरोलिक स्फिंक्टर्स है। तो पायरोलिक स्फिंक्टर्स कहां है? आमाशय के नीचे वाले हिस्से में, जहां से वो छोटी आंत से जुड़ा हुआ होता है। तो आमाशय से जो छोटी आंत है उसमें भोजन को जाने से रोकने के लिए यानी कि भोजन को नियंत्रित करने के लिए क्या पाया जाता है? ये पायरोलिक स्फिंक्टर्स पाया जाता है यानी कि जठर निर्गम स्फिंक्टर्स पाया जाता है यानी कि जठर निर्गम अवरोधक पाया जाता है। ठीक है, और आमाशय के ऊपरी भाग में कौन सा स्फिंक्टर्स लगा हुआ है? आमाशय के ऊपरी भाग में लगा हुआ है ग्रास नल का अवरोधक, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कार्डियक स्फिंक्टर्स, और क्या बोलते हैं? एसोफेगस स्फिंक्टर्स। तो जो ग्रास नल का जो अवरोधक है वो क्या काम करता है? वो आमाशय में जो अम्लीय भोजन होता है उसको ग्रास नलिका में जाने से रोकता है। तो आपको ये दोनों दिख रहे हैं ना, दोनों स्फिंक्टर्स, दोनों अवरोधक, आराम से समझ में आ रहा है ना? ठीक है, तो ये हो गया आपका आमाशय यानी कि स्टोमक। मैंने आपको बहुत अच्छे से बहुत तरीके से समझा दिया है, आपको डायग्राम से भी समझा दिया है, और इसकी पी डी एफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आप नोट्स की तो बिल्कुल चिंता करने की जरूरत है नहीं आपको। लेकिन आपका पहला काम है कि आपको समझ में आना चाहिए, जो आप पढ़ रहे हैं, जो आप लिख रहे हैं वो आपको समझ में आना चाहिए, क्योंकि लिखा हुआ तो किताब में भी है, किताब से भी देख सकते हैं, लेकिन किताब से समझने में आपको बहुत मेहनत करने की जरूरत पड़ेगी। लेकिन आप वीडियो देख रहे हैं, आप ये क्लास ले रहे हैं, तो मैं समझता हूं कि आपको अच्छे से ये समझ में आ गया होगा जो मैंने अब तक का पढ़ा है। तो आज की क्लास हम यहीं तक रखने वाले हैं और कल मैं आपको पढ़ाने वाला हूं नेक्स्ट है जो पांचवा अंग है किसका, पाचन तंत्र का, यानी कि छोटी आंत जिसे इंग्लिश में कहा जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन। ठीक है, तो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं। तो अभी आपको वीडियो को लाइक करना है और जो अभी नए आए हैं यानी जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी दबा दें, जिससे क्या होगा जब भी आपको नेक्स्ट लाइव क्लास आएगी तो आपको पता चल जाएगा, आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। और आपकी नेक्स्ट क्लास मैथ की होने वाली है, तो आपको कहीं जाना नहीं है, नेक्स्ट क्लास लेनी है। ओके, तो जब तक आप क्या करना है, आपको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो ताकि ये और आपके जितने भी ऐसे दोस्त हैं जिनकी पढ़ाई रुकी हुई है, वो पढ़ नहीं पा रहे हैं, वो आराम से अपनी क्लास ले सकें। ओके, ठीक है, फिर मिलते हैं कल नेक्स्ट क्लास में।